लोक गायिका neha singh rathore सुर्खियों में भी हैं और विवादों में भी है, क्योंकि उनका season 2 यूपी में का बा रिलीज हुआ और उसके बाद यूपी पुलिस ने उन्हें एक नोटिस थमा दिया है। क्या है पूरा मामला? इस वक्त हमारे साथ मौजूद है neha singh rathore. क्या आपके बोल थे जिसको लेकर के कानपुर पुलिस ने आपको नोटिस थमा दिया?
जी, वो, अ, जो कानपुर, अ, देहात में जिस तरह से जो एक कांड हुआ है, आप सबको भी पता है, कोई ऐसा नहीं है कि किसी को पता नहीं है। जिस तरह से, अ, बुलडोजर से उनका घर रौंद दिया गया और बड़ी ही असंवेदनशीलता के साथ घर में आग लगी और माँ बेटी जल के राख हो गई सामने ही, और उनका बेटा सामने से इसे देख के बोल भी रहा था कि देखो मम्मी जल रही है। कितनी अजीब सी बात है, कितना एकदम हृदय विदारक टाइप का। तो मैंने उस वीडियो को देखा, उस घटना को देखा, तो मुझे लगा एक लोक गायिका होने के नाते मैं अपनी, अ, जिम्मेदारी समझती हूँ कि इस पे बोलना, इस पे अपने माध्यम से कुछ कहना बड़ा जरूरी है, अगर चार लोग मेरी बात सुनते समझते हैं तो। तो मैंने यूपी में का बा season 2 करके <clears throat> एक गीत रिलीज किया, जिसके बोल, अ, मैं आपको सुना देती हूँ, इसके बाद ही मैं बात करूंगी। उम, इसके बोल कुछ ऐसे हैं कि बाबा के दरबार बा, ढहत घर बार बा, माई बेटी के आग में झोंकत यूपी सरकार बा। का बा यूपी में का बा, अरे बाबा के डीएम त बड़ी रंग बाज बा, कानपुर देहात में ले आइल राम राज बा, बुलडोजर से रौंदत दीक्षित के घरवा आज बा, अरे यही बुलडोजरवा पे बाबा के नाज बा। का बा यूपी में का बा, कलेक्टर ठुमके बाज बा, सटकल ओकर मिजाज बा, अधिकारी भइले बेलगाम मनमानी के रिवाज बा। का बा यूपी में का बा, अरे गरीबन के मड़ई फुकवादा गुर्बत के इलाज बा, लोकतंत्र के नाम पे भैया भइल कोढ़ में खाज बा। का बा यूपी में का बा, अरे आग लगी त हिंदू जरिहे जरिहे मुसलमान बा, ए बाबा यह जाना खाली अब्दुल के मकान बा। का बा यूपी में का बा, ये बोल है। इससे लगता है, अ, यूपी पुलिस को कि इस समाज में मैंने जो है वैमनस्यता फैलाने की कोशिश की है, सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश की है, समाज में एक तनावपूर्ण माहौल क्रिएट करने की कोशिश की है। ये वीडियो बहुत वायरल हो रहा है, जिसकी वजह से समाज में जो है आपसी तनाव बढ़ा है। इस तरह की चीजें करके मुझे नोटिस देने आ गए। सबसे पहले तो अंबेडकर नगर, जहाँ पे मेरा ससुराल है, मेरे ससुर जी को नोटिस थमा दिया। पूरी पुलिस की फौज ऐसे गई थी जैसे बहुत बड़े क्रिमिनल को पकड़ने नहीं जाते हैं, वैसे गई। इसके बाद वहां से बात नहीं बनी तो रातों रात आ गई ये लोग। मतलब सक्रियता देखिए, और किसी मामले में यूपी पुलिस सक्रिय हो ना हो, लेकिन दाद देनी पड़ेगी, अब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप लोग। <laughs> मुझे पकड़ने के लिए, मुझे सॉरी, मुझे नोटिस, अ, थमाने के लिए ये लोग पूरी एकदम टीम बना करके यहाँ दिल्ली चले आए। तो कल रात मुझे नोटिस दिया है जिसमें ये लिखा है कि 3 दिन के अंदर मैं इस नोटिस का जवाब नहीं देती हूँ तो मेरे खिलाफ उचित कार्रवाई करेंगे ये लोग।
किस तरीके के सवाल जो है नोटिस में लिखे गए हैं और गाना कब रिलीज हुआ था ये आपका?
मैं चाहती हूँ कि आप अपने कैमरा पर्सन को बोलें। ये देखिए, ये सवाल है जिसका, अ, जवाब मैं वकील से बात करने के बाद ही दूंगी।
देख लीजिए, ऐसे आपने गाया है कि नहीं, पता नहीं, अजीब वो गरीब तरीके से सवाल बड़ा ही दिमाग लगा के एक्चुअली लिखा गया है आपको, और हमको पहली नज़र में लगेगा कि बड़ा साधारण सा है, आपको दिख रहा है, आप सब देखिए। और यही इनके सवाल हैं कि तो बिना वकील से बात किए मैं इस सवाल सवालों के जवाब नहीं ही दूंगी, तो देखते हैं।
गाना आपने शायद वाकई में खुद लिखा था या किसी और से लिखवाया था?
नहीं, मैं गीत खुद लिखती हूँ, अपने गाने मैं खुद लिखती हूँ, और ऐसा नहीं कि मैंने पहली बार ये गीत लिखा हुआ है। मैं पिछले दो सालों से मैं लगातार सामाजिक मुद्दों पर, बेरोजगारी पर, महंगाई पर, महिला की सुरक्षा पर, बहुत सारे कोरोना का जो हाल हुआ था उस पर भी मैं गीत लिखते रही हूँ। पहली बार कोई मैं नहीं गीत गा रही हूँ यार कि हाँ भांग का नशा कर लिए थे और नशे में कुछ भी लिख दिया, पता ही नहीं कि कौन सा शब्द बोल रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं पूरी होश आवाज़ में गीत लिखी हूँ और गाई हूँ और मुझे पता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। और मैं लोगों की भी प्रतिक्रिया लेना चाहूंगी कि आप लोग बताइए कि क्या मैंने गलती किया है, क्या सच में मेरे बोल, मेरे शब्द ऐसे हैं जिसपे आप लोगों के बीच इस तरह की कुछ तनावपूर्ण माहौल हुआ है, आप लोग खुद बताएं।
विवादों से आपका पुराना नाता रहा है। मैं आपके बारे में पढ़ रहा था तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी पे भी आपने कोई गाना लिखा था, वो गाया था, बिहार पे भी, तो वो भी काफ़ी ट्रोल हुआ था। उसमें भी जब ट्रोल हुआ था तो लोगों की तरफ से कहा गया था कि आपके खिलाफ शिकायत की जाए पुलिस में। तो कहीं ना कहीं आपके बोल से ऐसा क्यों लगता है लोगों को कि
देखिए, सरकारों को चाटुकारिता पसंद है, सरकारों को पसंद है कि उनके उनकी गुणगान करी जाए। अब कोई आलोचना कर दे, उनसे सवाल पूछ ले, वो कहाँ पसंद है, है ना? तो इसीलिए मुझे नोटिस दे करके इस तरह की हरकतें करके डराने धमकाने का काम किया जा रहा है। और ये कुछ भी नहीं है कि पुलिस की इतनी बड़ी फौज भेज देंगे तो आठ दस पुलिस देख करके ये डर जाएगी कि अरे भाई क्या हो गया। तो भैया मैं एक लोकतांत्रिक देश में रहती हूँ और मुझे पता है कि मुझे क्या मेरे अधिकार हैं, क्या मेरे कर्तव्य हैं, ये सारी चीज़ें। तो आप ऐसे ही थोड़ी मुंह उठा के चले आओगे मुझे नोटिस भेजने, गिरफ्तार करने, और मैं बोलूँगी हाय दैया मैंने क्या कर दिया, क्या कर दिया। तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
नोटिस का जवाब क्या आप नोटिस से ही देने वाली हैं या फिर गाना गा कर ही देंगी?
नहीं नहीं, मैं मेरे वकील से बात करके ही दूंगी। मुझे बहुत इसके बारे में बहुत आइडिया नहीं है कि इसका क्या प्रोसेस होना चाहिए, तो ये इसके लिए तो वकील से ही बात करके मैं दूंगी जवाब इसका।
और neha singh rathore के आगे इसी तरीके से गाना गाती रहेंगी?
बिल्कुल आते रहेंगे ना, वो कभी रुके हैं ना आगे रुकेंगे। यूपी में का बा सीजन वन आया था, उस टाइम पे भी आपने देखा होगा किस तरह से लोग भद्दी ट्रोलिंग कर रहे थे। मैं नहीं रुकी ना, आगे भी मैं नहीं रुकूंगी रुकूंगी तो मैं नहीं रुकने वाली हूँ।
तो neha singh rathore, जिनका साफ तौर पर यह कहना है कि जो कानपुर पुलिस की तरफ से इनको नोटिस आया है उसका जवाब ये अपने वकील के जरिए कानपुर पुलिस को जरूर देंगी और गाना ये लगातार इसी तरीके से गाती भी रहेंगी। कैमरामैन अजीत चाकू के साथ मनोज वर्मा, ABP news, Delhi.